बिस्मिल्लाह। लेसन थ्री, पार्ट थ्री। ऊपर में है तमारीन। तमारीन क्या है? तमरीन की जमा है। तमरीन किसको कहते हैं? एक्सरसाइज को। और तमरीन की जमा तमारीन, जिस तरह एक्सरसाइज की जमा एक्सरसाइजेज है। नोट, जिस पर अलिफ लाम दाखिल हो उस पर से तनवीन, तनवीन यानी दो पेश ख़त्म हो जाती है और सिर्फ एक ज़म्मा, ज़म्मा मीन्स पेश बाकी रहता है। नीचे रेड कलर में रजुलुन, रजुलुन रा से पहले अलिफ लाम नहीं है और आखिर में लाम, रजुलुन, लाम पे दो पेश है। क्यों? क्योंकि अलिफ लाम नहीं है, रजुलुन। और ग्रीन कलर में अर्रजुलु, रा से पहले अलिफ लाम है और लाम अर्रजुलु, लाम पे पेश है। कितने हैं? एक। क्यों? क्योंकि इस पे अलिफ लाम दाखिल है, तो जिस पे अलिफ लाम दाखिल होगा उस पे एक पेश होगा। रजुलुन अर्रजुलु। इसी तरह आप दूसरी मिसालें कायम कर सकते हैं बहुत सारी। वलदुन अलवलदु, मस्जिदुन अल मस्जिदु, इस तरह से। विद अलिफ लाम और विदाउट अलिफ लाम। विदाउट अलिफ लाम जैसे मस्जिदुन, माउन, कलमुन, किताबुन। और विद अलिफ लाम यानी जिस पे अलिफ लाम दाखिल होगा उसके लास्ट लेटर पे सिर्फ एक ज़म्मा बाकी होगा। अल मस्जिदु, अल माओ, अल कलमु, अल किताबुन गलत। क्यों अल किताबुन गलत? क्योंकि अलिफ लाम दाखिल है। जहाँ अलिफ लाम होगा वहाँ एक पेश, दो पेश नहीं होगा। अल किताबु होगा, अल किताबुन गलत। रीड एंड राइट, तो आप पढ़ें और लिखें, एक नोटबुक बना लें। अगर आप ज़्यादा सीखना चाहते हैं तो लिखना ज़रूरी है, तो एक आप नोटबुक रखें। नंबर वन, अल मस्जिद मफ्तूहुन, मस्जिद खुली हुई है। अल मुदर्रिसु जदीदुन, मुदर्रिस नया है, मुदर्रिस मीन्स टीचर। अल्लबनु बारिदुन, दूध ठंडा है। अल कमरु बईदुन, चांद दूर है। अल हजरु कबीरुन, पत्थर बड़ा है। अल कमीसु वसिखुन, कमीस गंदा। अल मिंदीलु नज़ीफ़ुन, रुमाल साफ है। अल मुदर्रिसु कदीमुन, टीचर पुराना है। अल्लबनु बारिदुन वल माउ हारुन, एक साथ आप बोले अल्लबनु बारिदुन वल माउ हारुन, दूध ठंडा है और पानी गर्म है। अल मकतब मकसूरुन, राइटिंग टेबल टूटा हुआ है। अल मुहंदिस जालिसुन वल मुदर्रिस वाक़िफ़ुन, मुहंदिस इंजीनियर, जालिसुन बैठा है, इंजीनियर बैठा है और मुदर्रिस खड़ा है। यहाँ definite नाउन अल मारिफ़ा, definite अल मारिफ़ा, मारिफ़ा की तारीफ़ है जो आप कल पढ़ चुके हैं कि वो इस्म है जिससे कोई ख़ास चीज़ समझ में आए, तो जिस पे अलिफ लाम दाखिल होगा आपको समझना पड़ेगा कि वो ख़ास चीज़ है। जैसे अर्रजुल ख़ास आदमी, और indefinite noun, indefinite यानी अन्नकिरा। नकिरा क्या है? वो इस्म है जिससे कोई आम चीज़ समझ में आए, तो जिस पे अलिफ लाम दाखिल नहीं होगा और तो उसके आखिर में लास्ट लेटर पे दो पेश होगा, तो वो आम चीज़ है, नकिरा है, indefinite है। तो आपको समझना पड़ेगा कि जिस पे अलिफ लाम नहीं है वो ख़ास चीज़ नहीं है। Example of definite noun from the Quran, Quran से ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी, ये सूरा बकरा की आयत नंबर दो है, चैप्टर टू अल बकरा वर्स नंबर टू। ज़ालिकल किताब, किताब अल किताब अलिफ लाम है और अलिफ लाम है इस इस वजह से अल किताब बा आ, लास्ट लेटर है तो बा पे एक पेश है, तो अल किताब अलिफ लाम जिस पे दाखिल होगा वो ख़ास है यानी मारिफ़ा है, तो अल किताब ख़ास किताब। तो अल्लाह ताला ज़ालिकल किताब वो किताब ला रैब फ़ी जिसमें कोई शक नहीं है, तो अल्लाह ताला किसी ख़ास किताब के बारे में बात कर रहा है, बता रहा है कि वो ख़ास किताब जिसमें कोई शक नहीं वो कौन सी किताब है? ज़ालिका Quran, वो Quran है। Example of indefinite noun from the Quran, इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहू बक़रा, बक़रतन, बक़रतन दो ज़बर है इस पे, तो दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं, और दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश किसी पे कभी दो पेश आता है तो दो दो पेश की मिसाल आप पढ़ चुके हैं, यहाँ दो ज़बर है तो ये नकेरा है, ये indefinite है, तो indefinite है तो ख़ास नहीं होगा बल्कि कोई भी। बकरतुन मतलब होता है गाय, काऊ, तो बकरतन एनी काऊ, ए काऊ, ए काऊ, कोई भी गाय।
के ताल्लुक से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि बेशक अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि तुम कोई भी एक गाय ज़बह करो। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा कि नहीं, आप बताइए कैसी गाय हो, उसका रंग कैसा है। तो अल्लाह का हुक्म था कोई भी गाय ज़बह कर दो, यानी तो कबूल कर लिया जाएगा। लेकिन इन लोगों ने ज़बरदस्ती सवाल किया, इसलिए अगर कोई बड़े आपको हुक्म देता है करो तो उसमें आपको सवाल करने की ज़रूरत नहीं है, जितना कहा जाए उतना करना चाहिए। तो ये कहाँ पे है आयत? ये सूरा बकरा की आयत नंबर सिक्सटी सेवन है।